Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the disease kala azar. तो काला अजर को दूसरे वर्ड्स में हम कहें तो Black FEVER भी कहा जाता है, as well as DUMDUM FEVER भी उसको कहा जाता है, एंड दूसरा उसका फेमस नाम है leishmaniasis. तो काला अजर या फिर leishmaniasis, Black FEVER या फिर DUMDUM FEVER के जो कोजेज है कि जो हम कहते हैं रीजंस, फिर उसके होने के बाद जो साइन एंड सिम्टम्स डेवलप होते हैं उसके बारे में हम स्टडी करेंगे, एंड कौन से मेडिसिन्स को यूज़ करके इसके ट्रीटमेंट की जाती है, ये सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में स्टडी करेंगे। तो expert lecture by Amar sir, mister Amar M Rawal, assistant professor, founder of PharmaRocks. So thank you friends for being a 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सब्सक्राइब करिए चैनल PharmaRocks। अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से एंड्रॉयड ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो PharmaRocks का मोबाइल एप्लीकेशन अवेलेबल है कि जहाँ पे आप study material, test series and video lecture वगैरह एक्सेस कर सकते हैं। तो अभी डाउनलोड करिए ऐप PharmaRocks। तो आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो है डिसीज leishmaniasis, कि जिसको हम कहते हैं काला अजर। तो kala azar also called a visceral leishmaniasis. Visceral leishmaniasis is a disease in which parasite migrates. Parasite migrates to the internal organs such as the liver, spleen and the bone marrow. तो यहाँ पे समझिए कि फर्स्ट पॉइंट पर से ही आपको थोड़ा बहुत आइडिया आया होगा ये डिसीज के बारे में कि ये डिसीज होने के पीछे कोई रिस्पॉन्सिबल है तो they are parasites, they are the parasites. कि जो अलग-अलग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं कि हम वायरस के बारे में स्टडी करते हैं, बैक्टीरियाज के बारे में स्टडी करते हैं, फंगाई के बारे में स्टडी करते हैं, सेम लाइक that parasites भी ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है कि जो हार्मफुल होते हैं। तो ये हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म अलग-अलग जो है वो हमारे बॉडी के अंदर डिसीज एंड डिसऑर्डर जो है वो होने के लिए होते हैं रिस्पॉन्सिबल। तो उसी में से जो डिसीज है काला अजर, ये वर्ड का मीनिंग आपको मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा, बट अभी समझिए उसके अलग-अलग नेम्स कि काला अजर को visceral leishmaniasis भी कहा जाता है। और ये कहने के पीछे का जो रीज़न ये है कि PARASITES जो है वो आपके बॉडी के अंदर जब एंटर होते हैं तो वो माइग्रेट करते हैं, ट्रैवल करते हैं हमारे अलग-अलग इंटरनल ऑर्गन्स तक, जैसे कि liver है आपका, spleen है और bone marrow. तो आगे जाके ये जो PARASITES है वो आपके liver को डैमेज करते हैं, spleen को डैमेज करते हैं, as well as bone marrow पे उसको अफेक्ट होती है, जिसके कारण उसको visceral leishmaniasis भी कहा जाता है। If left untreated will almost always result in the death of the host. तो समझिए कि कोई पर्सन ये डिसीज को लाइटली लेता है या फिर, अ, अच्छे से केयर नहीं की जाती और उसको ट्रीटमेंट नहीं मिलती, तो उसके कारण जो है वो पेशेंट की डेथ हो सकती है। तो लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज हम कह सकते हैं ये कि ये जानलेवा हो सकता है कि अगर आप उसको अच्छे से ट्रीट नहीं करते। तो leishmaniasis की जो kala azar, तो kala azar word के पीछे जो राज छुपा है वो आप समझते हैं कि kala azar क्यों कहा जाता है। तो word kala azar consist of काला, तो जो काला है it means जो Hindi वर्ड है उसका मतलब होता है black, and azar in Hindi that means a fever. तो जो हम वर्ड उसके लिए यूज करते हैं BLACK FEVER, उसके लिए जो वर्ड हम यूज करते हैं कि BLACK FEVER जो हम वर्ड यूज करते हैं, तो BLACK FEVER word use करने के पीछे का जो रीज़न है वो यही है कि kala azar को BLACK FEVER क्यों कहा जाता है, या फिर जो BLACK FEVER है उसको हम kala azar क्यों कहते हैं। तो ब्लैक that means काला and fever that means azar, तो उसी के कारण ये डिसीज का जो नाम पड़ा है kala azar, उसको हम, अ, ट्रेडिशनली, अ, इंडिया के अंदर kala azar ज़्यादा कहते हैं। फिर समझिए fever that is associated with dark complexion is the kala azar. तो स्पेशली जो, अ, काला और azar that means black fever, and fever that associated with the dark complexion is the kala azar. Indian name kala azar that means black fever. तो ये पॉइंट हमेशा आपको याद रखना है कि kala azar disease के दूसरे जो नाम क्या है, तो उसमें से एक नाम है वो है BLACK FEVER, उसको हम कहते हैं। उसके अलावा दूसरे जो वर्ड है उसके लिए that is leishmaniasis. तो leishmaniasis इसलिए because जो PARASITE है लेशमेनिया PARASITE जो है उसके इन्फेक्शन के कारण Kala azar होता है, और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहे हम PARASITE तो उसका नाम है Leishmania donovani. तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नाम पर से ये डिसीज को leishmaniasis भी कहा जाता है। तो Kala azar first came to attention of Western doctors in 1824 in Jessore in India. Now Jessore in a Bangladesh, but that time in 1824 it was in a India, where it was initially thought to be a form of malaria. तो मलेरिया के लिए जैसे पैरासाइट्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं और उसके अंदर भी Fever के सिम्टम्स डेवलप होते हैं, तो उस दिनों में जो leishmaniasis जो डिसीज थी कि जिसको Kala azar नाम दिया गया था, तो सबसे पहले 1824 के अंदर जो जैसोर कि उस वक्त इंडिया में था, बट अब हम देखें तो वो बांग्लादेश के अंदर है, और उसको ऐसा सोचा गया कि उसके मलेरिया के सिम्टम्स थोड़े बहुत उससे सिमिलर मिले, तो उस वक्त वो as a near by malaria और मलेरिया लाइक कंडीशन के नाम से उस वक्त जाना जाता था। तो फर्स्ट अटेंशन 1824 इन जैसोर, तो ये याद रखना है, एमसीक्यू के लिए पिन पॉइंट बन सकता है आपके लिए। फिर उसके नाम BLACK FEVER, फिर ये, अ, PARASITE का नाम खास याद रखना है Leishmania donovani. फिर आसाम ने उसको Assam fever नाम दिया। Assam gave Kala azar one of its common name that is Assam fever. कि जो असम स्टेट के अंदर हम देखें तो वहाँ पे उसको Assam fever भी कहा जाता है। तो, अ, रीजन वाइज इसके अलग-अलग नाम पड़े कि इंडिया में BLACK FEVER या फिर इंडिया में ही हम देखें तो आसाम के रीजन के अंदर उसको Assam fever भी कहा जाता है। इवन Leishmania donovani के कारण होता है, जिसके कारण उसको leishmaniasis भी हम कहते हैं। The disease become known as a leishmaniasis after William Leishman. ये समझिए leishmaniasis नाम अब कैसे पड़ता है, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो है ही parasites, but the disease become known as a leishmaniasis after William Leishman.
A glass Glaswegian doctor serving with British Army in India developed one of the earliest stain of Leishmania in 1901. तो 1901 के अंदर जो स्टेन्स डेवलप किए गए PARASITES के, तो वो PARASITES को जो लेशमेनिया जो नाम दिया गया, leishmania donovani, और उस पर से फिर आगे leishmaniasis from the British doctor William Leishman. फिर ये DUMDUM FEVER उसको क्यों कहा जाता है, तो in Dum Dum a town near Calcutta, के कोलकाता के नज़दीक जो दमदम करके जो टाउन था, तो वहाँ पे Leishman discover ovoid bodies in the spleen of a British soldier who was experiencing bout of fever, anemia, muscular atrophy and swelling of the spleen. So it is also called a DUMDUM fever. कि उस वक्त डमडम जो है एक छोटा सा गांव है कोलकाता के नज़दीक, तो वहाँ पे जो ब्रिटिश सोल्जर्स को ऐसे सिम्टम्स देखे गए, तो उसके जो दमदम के टाउन के नाम पर से उसको वो एरिया के अंदर DUMDUM FEVER के नाम से भी जो है वो कहा जाता है। तो ये अलग-अलग सिनोनिम्स जो कहते हैं हम कि जैसे कोई हर्बल ड्रग्स के सिनोनिम्स होते हैं, वैसे ही ये एक ही डिसीज के अलग-अलग सिनोनिम्स हम देखेंगे। Kala azar है, leishmaniasis है, BLACK FEVER है, DUMDUM FEVER, ये सब आपको अच्छे से याद रखने हैं। अब उसके कोजेस देखें तो visceral leishmaniasis कि जिसको वीएल और kala-azar हम कहते हैं, that is cause by Leishmania donovani and other Leishmania species. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लेशमेनिया की जो स्पीसीज कि ये उसकी फ्लैजेला और ये उसकी मेन बॉडी, तो ये PARASITES के कारण आपको जो है वो leishmaniasis होता है। Occurs in sev-, uh, several tropical and subtropical region of the world. तो वर्ल्ड के अंदर अलग-अलग देशों के अंदर ये डिसीज जो है वो देखी जाती है और, अ, लेशमेनिया donovani के कारण हो जो मेन पॉजिटिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म का है, तो ये आपको याद रखना कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण visceral leishmaniasis होता है, तो that is a Leishmania donovani. Sign and symptoms हम देखें तो सबसे पहले तो Fever तो है ही उसके अंदर, बट Fever के अलावा हम दूसरे सिम्टम्स हम देखें तो that are loss of appetite, loss of appetite, वेट लॉस होता है, अब आपको भूख नहीं लगती तो आप खाना कम खाएंगे और जब आप, अ, आपकी एपेटाइट लॉस होगी, खाना आप कम खाते तो ऑब्वियसली आपका वेट जो है वो रिड्यूस होगा। Fever तो उसके अंदर कॉमन ही है because हम Kala azar ही उसका नाम है, Black fever. वीकनेस होती है कि जिसको हम कहते हैं फटीग। फिर जो हम स्किन देखें तो स्किन जो है वो पेशेंट की होती है काफ़ी dry, thin and scaly and hair में भी लॉस। के जो स्किन है, स्किन ड्राई होती है आपकी, थिन हो जाती है, स्कैली हो जाती है, जिसके कारण हेयर लॉस भी होता है। फिर ये एक सिम्टम है कि एनलार्जमेंट ऑफ द liver और spleen. जो भी पेशेंट है उसका जो ये spleen का जो रीजन है वो एनलार्ज होता है कि उसकी जो साइज है वो धीरे धीरे इंक्रीज होती है, एज वेल एज वो अफेक्ट करता है bone marrow पे, लिम्फ नोड्स पे भी अफेक्ट करता है। और स्पेशली जो सैंड फ्लाई के जो बाइट होते हैं, कि समझो कि आपको सैंड फ्लाई बाइट्स करती है तो उसके कारण ये PARASITES जो है वो आपके बॉडी के अंदर एंटर होते हैं। तो सैंड फ्लाई के कारण इसका ट्रांसमिशन होता है। तो ये पॉइंट आपको एमसीक्यू के लिए याद रखना है कि which of the following, uh, is responsible for the transmission of parasites of leishmaniasis. कि leishmaniasis के जो PARASITES है उनके ट्रांसमिशंस का मेन जो हम स्रोत कहें, मेन कोई और ट्रांसमिशन कहे, मोड ऑफ ट्रांसमिशन, तो that are sand fly. यहाँ पे जो हम देख रहे हैं सैंड फ्लाई। तो जब उसके PARASITES एंटर होते हैं तो ये सब आगे जाके उसके सिम्टम्स डेवलप होते हैं कि लॉस ऑफ एपेटाइट होता है, वेट लॉस होता है आपको, Fever होता है, वीकनेस, स्किन पे उसके इफेक्ट देखे, enlargement of liver and spleen. और ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि light colour person so greyish discolouration of the skin of hands and feet. कह रहे आपका स्किन कलर थोड़ा सा लाइट है तो ग्रेइश कलर का डिस्कलरेशन आपके स्किन और हैंड्स के ऊपर देखा जाता है, also the feet and abdomen. तो ये जो हम कहें तो डिस्कलरेशन आपको देखने को मिलता है स्किन का कि आपकी लाइट कलर है तो ग्रेइश डिस्कलरेशन आपको देखने को मिलता है skin of hands, feet and abdomen. तो यहाँ पे हम कुछ पेशेंट्स देख सकते हैं यहाँ पे डायग्राम के अंदर। तो जो स्किन ऊपर जो हमने बात की कि स्किन काफ़ी ड्राई होती है, हो जाती है। फिर जो बात की कि स्कैली, यहाँ पे भी देखिए स्किन ऊपर ये जो, अ, स्कैली पैचेस जैसा भी हमें देखने को मिल रहा है ये पेशेंट को। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी जो स्किन ऊपर जो एरिया के अंदर आप देखो तो ये जो पूरा एरिया है वो काफ़ी ड्राई हो गया है एज वेल एज स्केली। और वहाँ पे समझो कि कोई हेयर्स वगैरह होते हैं तो वो हेयर लॉस होते हैं, स्किन का डिस्कलरेशन होता है, ये सब आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो स्टमक का जो पोर्शन है पर्सन का, तो वहाँ पे रहे जो हम कहें तो spleen एनलार्ज होती है, spleen का होता है एनलार्जमेंट। जो स्किन है वो काफ़ी एनलार्ज होती है एज वेल एज जो हम कहें दूसरे वर्ड में तो liver एंड spleen दोनों की साइज जो है वो होती है इंक्रीज। तो इसके कारण जो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अलग-अलग जो kala-azar के जो पेशेंट्स होते हैं उनके अंदर ये साइन एंड सिम्टम्स, तो डायग्नोसिस तो एक तो ब्लड टेस्ट से कंफर्म हो जाएगा और डायरेक्टली आप फिजिकली ये पेशेंट को एग्जामाइन करेंगे और इस टाइप का आपको कंडीशन देखने को मिल रही है कि liver और spleen एनलार्जमेंट है, तो उसके लिए आप डायग्नोसिस के लिए कि डायग्नोसिस के लिए पेशेंट का पहले तो आप ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं। ब्लड टेस्ट के अलावा हम कहें तो ये जो पोर्शन है उसका एक्सरे करवा सकते हैं स्टमक के पोर्शन का, कि spleen liver वगैरह कवर हो जाए, इस तरह से एक्सरे करवा सकते हैं। ज़रूरत पड़े तो एमआरआई या फिर सीटी स्कैन भी करवा सकते हैं आप। और बाकी का जो डायग्नोसिस ये साइन एंड सिम्टम्स के बेसिस पे हो जाता है। अब बात है ट्रांसमिशन की। तो अभी जो हमने बात की कि जो सैंड फ्लाई की उसका जो ट्रांसमिशन है वो सैंड फ्लाई के कारण होता है। ग्रेटर देन 90 जैसे स्पीसीज है कि जो रिस्पॉन्सिबल होती है इस टाइप के इन्फेक्शंस के लिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं this are the sand fly. अब ये जो सैंड फ्लाई है वो समझो कि आपको करती है बाइट, कि आपके स्किन ऊपर बाइट करती है, तो उसके अंदर रहे जो ये PARASITE है लेशमेनिया, वो PARASITE बाइट करने के बाद ये देखिए ये जो पर्सन है उसके अंदर ये फैल जाते हैं। तो ये इन्फेक्टेड पर्सन है, रोडेंट्स है, डॉग्स हम देखें, फॉक्सेस हम देखें और एनिमल, ये सब। तो ये इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आई हुई ये सैंड फ्लाई उसके अंदर कैरी कर लेती है leishmania parasites. अब ये फ्लाई समझो कि आपको जो है वो दूसरे हेल्दी पर्सन को जाके बाइट करती है, तो उसके कारण ये जो ट्रांसमिशन वो डायरेक्टली सैंड फ्लाई के बाइट के कारण होगा कि इसके अंदर रहे अब लेशमेनिया दूसरे पर्सन के अंदर एंटर हो सकते हैं। जैसे इन्फेक्टेड कोई पर्सन है, रोडेंट्स है कि जो इन्फेक्टेड है विथ पैरासाइट्स, डॉग्स है, फॉक्सिस, तो वो भी इससे अफेक्ट हो सकते हैं और उनको कारण अब समझो कि ये पर्सन आगे जाके इन्फेक्टेड हो जाता है तो उसको समझो कि ऐसे कोई सैंड फ्लाई बाइट कर दी है, उसके अंदर वो PARASITE सेंटर हो जाते हैं और ये PARASITE फिर ये सैंड फ्लाई के दूसरे किसी पर्सन को जाके बाइट करती है, तो इस तरह से ये डिसीज जो है वो फैलती रहती है। तो अब बात करें उसकी ट्रीटमेंट या फिर मेडिकेशंस के बारे में, तो मेडिकेशंस जो होती है, ड्रग्स जो होती है leishmaniasis के लिए, तो अलग-अलग जो हम क्लास कहते हैं तो they are एंटीमोनियल्स क्लास के मेडिकेशंस, जिसको एंटीमोनेट भी हम कहते हैं, एंटीमोनेट, और उसका बेस्ट एग्जांपल है एक Sodium stibogluconate और उसका शॉर्ट में हम कहते हैं एसएसजी। तो Sodium stibogluconate के इंजेक्शंस जो है वो पेशेंट को दिए जाते हैं, इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनसली ये इंजेक्शन जो है वो दिया जाता है पेशेंट को। 100 एम जी पर एम एल की स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल होते हैं। And it has been a standard first line drug, standard first line drug for visceral leishmaniasis in most part of the world, achieving greater than 90% of cure rate. तो ये समझिए कि जब leishmaniasis के जो पेशेंट्स होते हैं उनको समझो कि आप एस, एस एस जी जो मेडिकेशन है कि Sodium stibogluconate जो हम कहते हैं उससे समझो कि आप उसकी ट्रीटमेंट करते हैं तो उसका जो हम क्योर रेट कहें तो greater than 90% of world, and it is still use in East Africa, Central Asia, uh, Mid Mediterranean basin and South America वगैरह के अंदर ये यूज़ होती आई है। बट इंडिया की हम बात करें तो no longer effective in India, no longer effective in India and Nepal because of extensive resistance. कि हम इंडिया या फिर नेपाल की बात करें तो ये Sodium stibogluconate का जो रेजिस्टेंस जो डेवलप है उसके कारण यहाँ पे जो Sodium stibogluconate का जो रिकवरी रेट जो है वो अच्छा नहीं रहता, क्योर रेट भी अच्छा नहीं है, जिसके कारण उसके जो दूसरे अल्टरनेटिव्स है वो यूज़ किए जाते हैं। तो उसका जो क्योर रेट है वो 90% है दूसरी जगह पे भी, और उसके कारण स्टैंडर्ड फर्स्ट लाइन ड्रग है वर्ल्ड के दूसरे रीजन्स के अंदर, बट इंडिया के अंदर उसका है रेजिस्टेंस। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। एंटीमोनियल्स में दूसरा ऑप्शन है Meglumine, और वो भी एंटीमोनेट है। And meglumine is a amino sugar derive from glucose. Meglumine is a amino sugar derive from glucose. It is often used as an excipient in pharmaceutical and in conjunction with iodinated compound in contrast media such as a diatrizoate meglumine or iothalamate meglumine and idipamide meglumine. तो आयोडीन कंटेनिंग जो प्रिपरेशंस होती है उसके अंदर ये यूज़ होता है और ये मेडिकेशंस को leishmaniasis के ट्रीटमेंट के अंदर भी यूज़ किया जाता है। यहाँ पे देखिए dietry diatrizoate meglumine and diatrizoate sodium injection as per the USP RX only medications रहेगा ये। तो ये जो प्रिपरेशंस है कि आयोथेलेमेट Meglumine हम देखें या फिर आइडीपेमाइड Meglumine देखें, और Meglumine क्या है ये आपको याद रखना है कि which of the following is a amino sugar derived from glucose. तो ये आपके लिए है बहुत बड़ा एमसीक्यू का pin point. Which of the following is an amino sugar derive from the glucose. तो उस वक्त समझो कि आपको ए बी सी डी में जो भी ऑप्शंस दिए हैं अलग-अलग, उसमें से करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, that is Meglumine. तो मोस्ट आईएमपी जरूर आपके रिकॉर्ड बुक के अंदर ये पॉइंट जो है वो लिख लीजिए। आगे सीखते हैं डाई एमाइडिन क्लास का जो मेडिकेशन है that is pentamidine, that is the pentamidine. तो पेंटामिडिन का लाइफलाइज हम प्रिपरेशंस देख सकते हैं कि Pentam 300, 300 M G lyophilise for intramuscular और IV use, single dose vial and also the RX only.
तो ये मेडिकेशंस के बारे में समझिए कि पेंटामिडीन जो है एंटी माइक्रोबियल मेडिकेशन है and use to treat African trypanosomiasis, leishmaniasis, Balamuthia infection, babesiosis and to prevent and treat pneumocystis, uh, pneumocystis pneumonia in people with poor immune function. कि जिन लोगों की इम्यूनिटी बहुत ही पुअर होती है उन लोगों की ट्रीटमेंट करने के लिए हम उसको यूज़ करते हैं और ज़्यादातर ये इफ़ेक्टिव है अफ्रीकन रीजन्स के अंदर। फिर जो तीसरा जो क्लास है एंटी फंगल ड्रग्स, तो एंटी फंगल ड्रग्स की जो उसमें वेरी वेरी पॉपुलर हम कहें तो एम्फोटेरिसिन बी, एम्फोटेरिसिन बी की जो वाइडली यूज़ होता है टू ट्रीट leishmaniasis. कि अगर समझो कि एसएसजी का भी पेशेंट के अंदर रेजिस्टेंस है एज वेल एज समझो कि इंडियन मार्केट के अंदर दूसरे मेडिकेशंस अवेलेबल नहीं है, तो उस वक्त Liposomal amphotericin B या फिर नॉर्मल एम्फोटेरिसिन बी के जो इंजेक्शन है वो यूज़ किए जाते हैं टू ट्रीट द leishmaniasis की जिसको हम कहते हैं Kala azar. और उसी के साथ समझो कि दूसरा भी आपको अल्टरनेटिव ट्राई करना है तो that is ketoconazole from anti fungal drugs. तो कीटोकोनाजोल और एम्फोटेरिसिन बी कि यहाँ पे दो प्रोडक्ट हम देख सकते हैं एम्फोटेरिसिन बी कि एक है Liposomal amphotericin B की जो लायोफिलाइज प्रोडक्ट है for intravenous infusion to hospitalise patients, only single dose vial रहता है। एंड यहाँ पे देखिए तो to treat the patient with broad spectrum anti fungal treatment. और नॉर्मल एम्फोटेरिसिन बी जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम हम कहते हैं आ, किसी भी एंटी फंगल या फिर इस टाइप के पैरासाइट्स के जो इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट करने में हम यूज़ करते हैं। अदर मेडिकेशंस हम देखें तो that are Miltefosine, यहाँ पे देख सकते हैं Miltefosine के कैप्सूल्स 50 mg पर कैप्सूल, 50 mg का ये कैप्सूल आता है। फिर पैरामोमाइसिन की जो एमिनोग्लाइकोसाइड्स क्लास की एंटीबायोटिक ड्रग है पैरामोमाइसिन। और तीसरा जो ऑप्शन है आपके पास वो है एलोप्यूरिनॉल के टैबलेट्स। तो ये हमने बात की अलग अलग मेडिकेशंस की जो यूज़ होती है टू ट्रीट leishmaniasis. अब जो हम सीखने वाले हैं वो है very very most important point, that is a drug of choice.
अब बात यह है कि समझो कि इंडिया की हम बात करें तो इंडिया में तो हमने पहले ही देखा कि जो एसएसजी है, Sodium stibogluconate जो है उसका रेजिस्टेंस है। तो इंडिया के अंदर ऐसे कौन से मेडिकेशन है कि जिससे हम leishmaniasis की ट्रीटमेंट कर सके, तो वो है amphotericin B. Amphotericin B is a more effective and may prove to be the drug of first choice in India. कि Sodium stibogluconate भी फर्स्ट लाइन ड्रग है वो हमने देखा, बट उसका जो है वो इंडिया में रेजिस्टेंस है, उसके कारण amphotericin B is the more effective और वो प्रूव भी किया है उसके जो स्टेटिस्टिक्स के कारण, और उसका जो हम क्योर रेट देखें तो 99% जितना है। तो liposomal amphotericin B that is the drug of choice for kala-azar. तो उसका हम डोज देखें तो 3 to 5 M G per K G I V infusion daily for 3 to 5 days and total dose is 15 M G per K G. Total जो डोज रहेगा किसी भी पेशेंट के लिए that is 15 M G per K G. Amphotericin B deoxycholate जो हम देखें तो वो जो दूसरा ऑप्शन है आपके पास, एक है Liposomal amphotericin B और नॉर्मल जो एम्फोटेरिसिन बी के एम्फोटेरिसिन बी डीऑक्सीकोलेट, तो 0.75 to 1 M G per K G IV infusion over 4 hour daily. On alternate day 15 M G per K G total dose. आप समझो कि अल्टरनेटिव डे से देते हैं आप तो 15 M G per K G total dose. तो ये था एम्फोटेरिसिन बी के बारे में। और हम जाने तो amphotericin B is the drug with highest cure rate in kala azar up to 99% in clinical and parasitological cure has been reported from India in SSG resistant cases. कि जो केसेस के अंदर एसएसजी से किसी भी तरह का हमें इफेक्ट देखने को नहीं मिलती, because जब अच्छे से हम चेक करते तो पता चलता है कि वो पेशेंट्स को एसएसजी का है रेजिस्टेंस। अब रेजिस्टेंस होता है तो भले आप उसके डोज इंक्रीज करो या फिर रेगुलरली वो मेडिकेशंस दे हम, तो भी पेशेंट जो है वो ठीक नहीं होते। तो जो दूसरा ऑप्शन है हमारे पास Liposomal amphotericin B, वो बनता है drug of choice, because India के अंदर हम उसका क्योर रेट देखें तो that is 99% और 99% क्योर रेट हो तो मेनली एडवाइजेबल भी रहेगा as well as drug of choice भी बनती है वो मेडिकेशन कि जब उसका, उसके कारण जो भी डिसीज़ का क्योर रेट है वो जब काफ़ी हायर और नियर बाय हंड्रेड हो जाता है, तो ये इम्पोर्टेंट है एम्फोटेरिसिन बी के बारे में। And it is treated as the reference drug while comparing the efficacy of other drug. तो अब एम्फोटेरिसिन बी को रेफरेंस रख के ही दूसरे मेडिकेशंस की एफिकेसी जो है वो फाइंड आउट की जाती है, जिसके कारण ये बनती है drug of choice for the treatment of kala azar. So thank you friends for attending this lecture. जरूर से लाइक करिए, कमेंट करिए, वैल्यूएबल्स शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। व्हाट्सएप ग्रुप्स भी अवेलेबल है nine four two six one eight zero three six WhatsApp helpline number से। सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए बेल आइकॉन, डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS की जहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल मिलता है, टेस्ट सीरीज मिलती है, वीडियो लेक्चर मिलते हैं for GPAT, NIPER, D I and pharmacist exam. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो good luck and all the best.